हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि पर्शियन कैट को खाने में क्या दे, डाइट में क्या देना चाहिए। अगर आपके पास एडल्ट कैट है या किटन्स है तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो न्यूली कैट परचेस करते हैं और उनको कोई आइडिया नहीं होता है। सो इस वीडियो को देखने के बाद उनके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और फिर भी कोई अगर आपके माइंड में क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। सो, uh, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरी कैट 16 मंथ्स की है और उस हिसाब से मैं इसको डाइट दे रही हूं। साथ ही साथ आपको बताती जाऊंगी कि कैट अगर आपकी छोटी है तो आपने कितना स्किप करना है और किस क्वांटिटी में उसे आपने देना है। सबसे पहले तो मैं, जैसे कि विंटर्स चल रहे हैं तो मॉर्निंग में हम कैट को बॉयल एग दे रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडी है और और विंटर्स में कैट को एग से प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आपकी किटन छोटी है या फिर उनको पच नहीं रहा है, लूज़ मोशन हो रहे हैं, तो आप एक दिन स्किप करके भी दे सकते हैं। और एक साथ में फ़र्स्ट डे, अगर आप फर्स्ट डे से स्टार्ट कर रहे हैं, लाइक मेरी वीडियो देखने के बाद आपने प्लान किया है कि कल से हम भी बॉयल एग देंगे, तो आप एक दिन स्किप करके देखें, थोड़ा सा देकर देखें स्टार्ट में वो कैसे रिएक्ट करती है, उसको किस तरीके से सूट होता है। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एक साथ में फ़र्स्ट डे में उसको ना दें। और अगर आप दे रहे हैं तो बहुत सारे लोग कच्चा एग भी देते हैं तो दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बॉयल एग अच्छा होता है उनकी सेहत के लिए भी। सो, जैसा आपकी कैट खाना पसंद करती है उस हिसाब से आप दे सकते हैं। बॉयल करके उसे खाने के लिए दे दे, वो आराम से खा लेगी। अगर कच्चा भी वो खाती है तो भी आप दे सकते हैं, लेकिन फुल एग एक साथ में फर्स्ट डे में ना दे, हाफ या फिर वन फोर्थ से स्टार्ट करें और फिर उसे क्वांटिटी बढ़ाते जाए। छोटी सी किटन है, अराउंड थर्टी डेज़ सिक्सटी डेज़ की हो गई है और वो कुछ बाहर का खाना स्टार्ट कर रही है, तो आपने अगर देना है तो सिर्फ थोड़ा सा एक इंच इतना पीस उसको आपने देकर देखना है कि उसे सूट होता है या नहीं। अगर लूज़ मोशन होते हैं तो फिर उसे ना दे, स्किप कर दे। तो मैं मॉर्निंग में अपनी कैट को यहाँ पर अभी फ़िलहाल तो बॉयल एग दे रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उसे सूट भी हो रहा है। नेक्स्ट फोर आवर्स का आपने गैप रखना है, कंटिन्यू खाना उसके सामने आपने नहीं छोड़ना है। दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप टाइम टू टाइम उसे दोगे ना तो उसकी सेहत भी सही बनी रहती है। चार घंटे के गैप के बाद मैं उसको देती हूँ बॉयल चिकन। आप कच्ची चिकन भी दे सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। बहुत सारे लोग देते हैं, बहुत सारे लोग अपने माइंड से बहुत सारी बातें करते हैं। अगर हम बोलते हैं कि बॉयल चिकन देना चाहिए तो वो बोलते हैं वो जानवर है, वो कच्चा खा सकते हैं, तो खा सकते हैं, लेकिन हमें बॉयल एग बॉयल चिकन देने से उनकी सेहत अच्छी होती है और उसमें जो भी बैक्टीरिया होते हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं बॉयल करने से। यही रीज़न है कि चिकन कच्चा ना दें। और अगर हम उन्हें कच्चा चिकन देते हैं ना तो उन्हें बार बार आपको डिवॉर्मिंग करवानी होगी, नहीं तो उनको हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो सकती है, कोई इन्फेक्शन उनको लग सकता है, बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप हल्का सा उसे बॉईल करके अच्छे से मैश कर ले, हाथ से मैश कर ले। अगर छोटी किटन है तो उसे मिक्सर में पीस कर और थोड़ा थोड़ा सा उसे स्टार्ट में दे तो बॉयल चिकन बहुत अच्छा होता है उनकी हेल्थ के लिए। फ़िश भी आप दे सकते हैं, फ़िश आप बॉईल करके उसे दे सकते हैं, फ़िश भी काफ़ी अच्छा होता है उनके लिए। तो आप अपने हिसाब से ऐसे थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं। डेली यही रूटीन आपने नहीं रखनी है। कभी आपने दोपहर में एग दे दिया, मॉर्निंग में आप उसे चिकन दे सकते हैं, मॉर्निंग में कभी आपने उसे फूड दे दिया, लेकिन सिर्फ इस बात का आपने ध्यान रखना है कि नाइट में उसे हेवी फूड ना दे, लाइक एग वगैरह हो गया। तो किटन्स है तो अगर एडल्ट्स है तो आप दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। किटन है और अभी आपने स्टार्ट किया है उसे देना, तो रात के वक्त उसे हेवी फूड ना दे, उनका जो म्याऊं फूड आता है वो आप नाइट में दे सकते हैं। सो, अब यहाँ पर मैंने चार घंटे के गैप के बाद तो मैंने उन्हें बॉयल चिकन दे दिया, या आप बॉयल फ़िश दे सकते हैं। उसके बाद में फोर आवर्स का फिर हमने गैप रखने के बाद मैं उसे म्याऊं फूड देती हूँ। तो म्याऊं फूड में मेरा ऐसा है कि मैं म्याऊं फूड उसको रॉ नहीं देती हूँ। लाइक बहुत सारे लोग ऐसे म्याऊं फूड तुरंत दे देते हैं, तो मैं उसे देती थी, लेकिन मैंने ये बात नोटिस की है कि जब मैं उसे ऐसे ही देती हूँ ना खाने के लिए तो बहुत ही कम क्वांटिटी में खाती है। तो मैंने उसे थोड़ा सा पानी में भिगा कर देना स्टार्ट किया तो वो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में वो खा लेती है। और जितना ज़्यादा वो खाएगी तो वो ये है कि वो ओवर ईटिंग तो नहीं करती है, तो मतलब उसकी हेल्थ के लिए अच्छा है। जितना ज़्यादा वो खाएगी उतना उसकी हेल्थ के लिए अच्छा है, उसकी हेल्थ अच्छी बनेगी। तो उसे आप पानी में भिगा कर दें। जहाँ वो 20 से 25 दाने खाती थी ना रॉ, तो वहाँ वो 50 दाने खा रही है, डबल क्वांटिटी में वो खा रही है। तो हम मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं उसे पानी में भिगा कर देती हूँ। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप उसे कैसा देना चाहते हैं, उस हिसाब से आप दे सकते हैं। सो, आप रॉ भी दे सकते हैं या फिर आप पानी में भिगाकर हल्का सा पानी डालकर एक दो सेकंड के लिए आपने रख देना है, वो सॉफ्ट हो जाता है और फिर वो खा लेती है। सो, ये सारी चीज़ें हैं जो मैं अपनी कैट को दे रही हूँ फ़िलहाल में। और अगर गर्मी स्टार्ट हो जाती है तो फिर मैं उसकी रूटीन डाइट रूटीन थोड़ी चेंज करूँगी, फिर उस पर मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैं कोई भी चेंजेस करूँगी तो मैं आप लोगों के साथ डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी। सो प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का जो बटन है उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूँ तो आप लोगों को उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को लाइक करूँ कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है। ये पूरी वीडियो देखने के बाद आपके माइंड में थोड़ा सा भी डाउट होगा तो आप मुझे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं या फिर कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Bye guys.